Booksthatspeak में आप सभी का स्वागत है। अवी ने पूरे हफ्ते पौधा दिवस, संगीत दिवस और रंगाई पुताई दिवस का आनंद लिया और खुद को व्यस्त रखा। चलिए इस कहानी में अवी के साथ घर में चहलकदमी करते हुए पैटर्न यानी तरीकों पर ध्यान देते हैं और उन्हें पहचानते हैं। कहानी का शीर्षक है अवी आज क्या करेगा। Original story paint day plant day by Pratham Books. कहानी लिखी है Sanjana Kapur, चित्रांकन Debasmita Dasgupta, कहानी का अनुवाद Vartul Adishesh Dhaundiyal, कहानी का वाचन Asawari Doshi. हाँ, हाँ। अवी ने अंगड़ाई ली और कूदकर बिस्तर से उठ बैठा। आहा, आज पौधा दिवस है। माँ ने बीज निकाले। अवी ने सावधानी से उन्हें गमलों में बो दिया। छोटा गमला, बड़ा गमला, चौकोर गमला, छोटा गमला। अवी ने पौधों को सींचा। अवी ने ब्रश धोए। पापा ने रंगों को मिलाया। आज रंगाई पुताई दिवस है। सर ढुप धड़ाक फड़ाक, सर ढुप। अवी को सभी रंगों को मिलाना पसंद है। हम्म, आज मरम्मत दिवस है। माँ और अवी ने मेज के पेच कसे, यानी कि स्क्रू टाइट किए। कसो ठोको, कसो ठोको। अवी ने देखा कहीं मेज अभी भी डगमगा तो नहीं रही। आज सफाई दिवस है। अवी सभी चीजों से धूल साफ करने में मम्मी और पापा की मदद कर रहा है। हम्म, पोछो, खासो, झाड़ो, साफ करो। <coughs> पोछो, आची, धूल आ गई। आज चादर दिवस है। अभी बिस्तर की चादरें बदल रहा है। खींचो, दबाओ, खींचो, दबाओ, थप थपाक, खींचो, दबाओ।
अवी ने सभी गद्दियों और तकियों को फर्श पर लाइन से लगा दिया। गद्दी गद्दी तकिया मसनद, गद्दी गद्दी धूम धपाक। हाँ, कूदा कूदी चल रही है। अवी को सबसे ज्यादा पसंद है संगीत दिवस। इस दिन कोई भी तेज आवाज के लिए नहीं टोकता। अवी ने फिर से ढोल बजाया। आज पक्षी दिवस है। अवी मम्मी और पापा के साथ पक्षियों को देख रहा है। भूरी चिड़िया धीमी चाल वाली, लंबे पैर वाली। भूरी चिड़िया हम्म। अभी ऊँघता है। वो थका हुआ है ना, मगर सुबह उठने के लिए उत्साहित है, क्योंकि कल फिर से पौधा दिवस है। बच्चों, हमारे चारों ओर तरीके यानी पैटर्न है। दिन, हफ्ते, महीने और साल सब एक तरीके यानी पैटर्न में चलते हैं। अपने हफ्ते के दिनों को देखो। क्या आपने कोई एक दिन किसी खास काम के लिए रखा है? हुँ? अगर कुछ ऐसा रखा होगा तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा Email पर। हमारा Email है contact.booksthatspeak@gmail.com। तो कैसी लगी ये अलग कहानी? और ऐसी बहुत सारी कहानियाँ सुनने के लिए Books That Speak इस चैनल पर ज़रूर आइएगा, YouTube पर और अलग-अलग पॉडकास्टिंग चैनल्स पर। Website www.booksthatspeak.com। मिलते हैं अगली कहानी में। बाय बाय, शुक्रिया।